हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं what are the exams that can be given in class 11th and 12th। In exams की एक ब्रीफ Introduction मैं यहाँ पर आपको दूंगा। इसके साथ ही इनकी Official Website की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। सबसे पहला एग्जाम है KVPY, मतलब किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक स्कीम है इंडिया के बेस्ट माइंड्स को सेलेक्ट करने के लिए जो कि प्योर साइंसेज में अपना करियर बनाना चाहते हैं। इस एग्जाम के अंडर क्लास 11th और 12th से 1000 स्टूडेंट्स ईच सेलेक्ट होते हैं और उन्हें आगे स्कॉलरशिप्स दी जाती हैं आगे की पढ़ाई करने के लिए। इसके साथ ही इसके थ्रू आप IISc बैंगलोर और IISERs जो कि प्रीमियर रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं हमारे देश के, उनमें एडमिशन्स ले सकते हैं। KVPY के ऊपर मैंने एक सेपरेट Video बनाई है, आप उसे जाकर एक बार चेक कर सकते हैं अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो। उसके बाद है अगला एग्जाम इंडियन ओलंपियाड क्वालिफायर्स, या जिसे पहले नेशनल स्टैंडर्ड एग्जाम कहा जाता था। जिस तरह से स्पोर्ट्स के ओलंपिक्स होते हैं, वहां पर अलग-अलग इवेंट्स होते हैं, उसी तरह से पढ़ाई के ओलंपियाड्स होते हैं जिनमें अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग कंट्रीज से कई सारे स्टूडेंट्स आते हैं और कम्पीट करते हैं। उन्हीं ओलंपियाड्स के लिए इसे सिलेक्शन राउंड की तरह माना जा सकता है। ये पहला राउंड होता है। इसमें आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, एस्ट्रोनॉमी और बायोलॉजी के ओलंपियाड्स दे सकते हैं, आपको जिसमें भी ज्यादा इंटरेस्ट है। अगर आप क्लास 11th में हैं तो मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सबसे पहला एस्ट्रोनॉमी पर फोकस करें, फिर बायोलॉजी और केमिस्ट्री पे, और लास्ट में फिजिक्स पर, क्योंकि जो पहले मैंने जिनका नाम लिया वो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं। उनके तैयारी के लिए आपको बहुत ज़्यादा एडवांस्ड कॉन्सेप्ट्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और उनका जो कंपटीशन होता है वो भी थोड़ा कम होता है, आप उसे आसानी से क्लियर कर सकते हैं। वैसे अगर आपका इंटरेस्ट फिजिक्स में है तो आप फिजिक्स ओलंपियाड की तैयारी भी कर सकते हैं और आप उसे भी आसानी से क्लियर कर सकते हैं अगर आपकी तैयारी अच्छी हुई तो। इन एग्जाम्स को 11th और 12th के लिए कंबाइंड कराया जाता है और इसमें जो सर्टिफिकेट्स मिलते हैं वो स्टेट 1%, सेंटर 10% और नेशनल 1% के होते हैं। मतलब अगर आपके स्टेट में 300 बच्चे हैं तो उनमें से 3 बच्चों को स्पेशल स्टेट 1% का सर्टिफिकेट दिया जाएगा, बाकियों को भी पार्टिसिपेशन वगैरह के सर्टिफिकेट मिलते हैं अगर आप एक स्कोर को क्लियर करते हैं तो। इनके बारे में भी मैंने एक सेपरेट Video जल्द ही बनाऊंगा, तो उसके लिए आप वेट कर सकते हैं। उसके बाद जो अगला एग्जाम है वो है PRMO। जिस तरह से इंडियन ओलंपियाड क्वालिफायर्स अलग-अलग सब्जेक्ट्स के होते हैं, साइंस के अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए, वैसे ही PRMO मैथमेटिक्स के लिए होता है। यहाँ पर भी स्टेजेस उसी की तरह हैं। आपको पहले एक स्टेट लेवल एग्जाम क्लियर करना होता है, फिर एक नेशनल लेवल एग्जाम इनमो जिसे कहते हैं वो क्लियर करना होता है, और उसके बाद आप ओलंपियाड के ट्रेनिंग कैंप के लिए चुने जाते हैं। इन एग्जाम्स के भी जो एलिजिबिलिटी होती है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होती है, लेकिन इस एग्जाम को क्लास 8th से 12th तक के स्टूडेंट्स देते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर आप क्लास 11th में हैं तो आपको कंपटीशन कम रहेगा इस एग्जाम में, क्योंकि आपको जूनियर स्टूडेंट्स के साथ कम्पीट करना होता है।
अगर आपका इंटरेस्ट प्योर मैथमेटिक्स के फील्ड में है तो इस एग्जाम को अगर आप आगे तक क्लियर कर लेते हैं तो आपको चेन्नई मैथमेटिकल इंस्टीट्यूट जैसे कॉलेजेस में भी एडमिशन दिया जाता है। उसके बाद जो अगला एग्जाम है वो है NTSE Stage 2। अगर आपने क्लास टेंथ में NTSE Stage 1 क्लियर की है तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। इसके बारे में भी मैंने एक सेपरेट Video बनाई है, आप उसे जाकर वहां चेक कर सकते हैं। अगले जो एग्जाम्स हैं वो है IAT और ISI के एडमिशन टेस्ट। ये एग्जाम्स IISERs और इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन के लिए होते हैं रिस्पेक्टिवली। आपको अगर प्योर साइंसेज में या फिर प्योर मैथमेटिक्स की फील्ड में इंटरेस्ट है तो आप इस एग्जाम को देकर उन कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं अगर आपका स्कोर और रैंक अच्छा हुआ तो। और लास्ट में JEE और NEET, जिसको बारे में आपको पता ही है, आप हो सकता है इसकी तैयारी कर ही रहे हों। JEE और NEET का एग्जाम जैसा हम जानते हैं इस लेवल पर किया जाने वाला ऑलमोस्ट इंडिया का सबसे बड़ा एग्जाम है और इनमें अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको अलग अलग आई आई टीज़ में, एन आई टीज़ में और NEET अगर आप क्लियर करते हैं तो एम्स और डिफरेंट मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन मिलता है। तो ये थे जो मेजर एग्जाम्स आपको टारगेट करने चाहिए। इन एग्जाम्स को अगर आप अच्छे से अटेम्प्ट करते हैं तो ये आपको एक कॉन्फिडेंस देता है आपके आगे के लाइफ को भी अच्छी तरह से जीने में, आपको आगे आने वाली डिफ़िकल्टी से डरने में जो आपको डर लगता होगा उन्हें भी ये एग्जाम्स ख़त्म करने में मदद करते हैं। तो आपको कोशिश करना चाहिए कि आप इन सभी एग्जाम्स को अटेम्प्ट करें और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दें, इरिस्पेक्टिव आप सेलेक्ट हो या ना हो, आपको अपना बेस्ट परफॉर्मेंस इन एग्जाम्स में देना चाहिए और इन एग्जाम्स को ज़रूर से अटेम्प्ट करना चाहिए क्लास 11th और 12th में। Thank you.